उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में दलित समुदाय के 50 लोगों ने हिंदू धर्म छोड़कर इसलाम अपनाने का एलान किया है इनका अरोप है कि योगी सरकार में दलितों पर अत्याचार हो रहा है और इसलिए वो इसलाम अपनाने जा रही है अपने घर में रखे देवी देवताओं के प्रतिमा को नदी में विसरजित करने के लिए ले जाते ये लोग दलित समुदाय के हैं इनका अरोप है कि साहरनपूर और संभल में बीजेपी कारेकरताओं ने दलितों पर अत्याचार किया है जिसके बाद इनका बीजेपी और हिंदु धर्म से मोभंग हो गया है डलित समुदाय के इन लोगों का कहना है कि इने केंदर की मोधी और यूपी की योगी सरकार से काफी उमीद थी लेकिन अब ये तोनों सरकारों को डलित विरोधी करार दे रहे है दलित समुदाय के इस बगावती तेवर की खबर पाकर वजरंग डल के कुछ कारे करता इनको मनाने के लिए पहुँचे थे लेकिन ये लोग हिंदु धर्म छोड़ने के अपने पैसले से पीछे नहीं हटे